हे गाइस, देखो आज के डेट में भी बाज़ार में वॉलेटाइल रहने की संभावना है और कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जो गिर भी सकते हैं कमजोरी के कारण। जैसे लास्ट वर्किंग डे में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर डाउजो में चाहे जो भी थी, बहुत बड़ी गिरावट तो नहीं थी, लेकिन फिर भी अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर वीकनेस तो था ही था, वीकनेस था। एस जी एक्स निफ्टी भी अगर आप देखोगे तो वो भी फ्लैट है, एकदम पूरी तरीके से फ्लैट है, उसमें भी कोई हरियाली आपको देखने को नहीं मिल रहा है। मतलब डायरेक्ट अगर आप देखोगे और ये जो न्यू कोविड है उसके वेरिएंट में भी थोड़े बहुत प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। तो कुछ ऐसे सेक्टर हैं जहाँ पर आपको वीकनेस देखने को मिल सकते हैं। तो हमें करना क्या है, थोड़ा सा सावधान रहना है गिरते बाजार में, और कुछ नहीं करना है। जैसे लेमन ट्री होटल देख सकते हैं, होटल वाले सेक्टर वाले स्टॉक्स है, हालांकि फाइव टू सिक्स परसेंट का जंप आपको देखने को मिल रहा है, लेकिन फिर भी हमें क्या करना है, दूर रहना है। देखो मैं आपको बोलूँगा लगभग आग में हाथ डालने से अच्छा है कि थोड़ा इंतजार करते हैं आग को ठंडा होने के लिए, है कि नहीं है। तो इसीलिए अगर आप देखोगे ये पहले काफ़ी ज़्यादा जंप भी मारता है, देखो जितना जितना तेज़ी से ऊपर गया था उसके बाद देखो उतनी स्पीड से ही नीचे भी आया था, आया था कि नहीं। तो जंप पे भरोसा मत करो, समझ रहे हो। जंप अगर मार रहा है स्टॉक्स और उसके पीछे का जो, जो बैकबोन मजबूत नहीं है तो कभी भी गिर सकता है। अगर आप देखोगे तो होटल वाले सेक्टर में ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉब्लम होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा होटल वाले सेक्टर में प्रॉब्लम होते हैं। आज के डेट में भी अगर आप देखोगे तो जितने भी, अ, ये क्या बोलते हैं हवाई जहाज़ से लोग आ रहे हैं उनको प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। तो स्पाइस जेट हो गया, इंडिगो वगैरह हो गया, जेट एयरवे हो गया, तो ये सारे स्टॉक्स को आपको अवॉइड करना चाहिए। भले अच्छे हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं, लेकिन हमें क्या करना चाहिए, अवॉइड करना चाहिए इस मार्केट में। देखो निफ्टी फिफ्टी की हालत ख़राब हो जाती है। यहाँ पर देखेंगे तो केवल 12 स्टॉक्स ही हैं जिसमें लगभग आपको पॉजिटिविटी देखने को मिली है। हम क्या बोलेंगे, पॉजिटिविटी, हम तेज़ी नहीं बोल सकते हैं, तेज़ी का मतलब अलग हो जाएगा। पॉजिटिविटी देखने को मिली है, सही है। और ये देखो नेगेटिविटी देखने को मिली है। अब पॉजिटिव क्यों बोला मैंने, यहाँ पर अगर आप देखो तो कुछ ही ऐसे स्टॉक्स हैं, एक या दो ही ऐसे ऐसे स्टॉक्स हैं जो लगभग ये दो परसेंट दौड़ा है, ये दो परसेंट दौड़ा, बाकी ये one point five percent, one point five percent, और यहाँ पर देखो तो बस चले गए। मतलब तीन चार ही ऐसे स्टॉक्स हैं जो लगभग अच्छे खासे दौड़े थे, मतलब नॉर्मल, नॉर्मल, ज़्यादा नहीं बोलेंगे, नॉर्मल। सोचो तीन चार ही ऐसे स्टॉक्स हैं। बाकी अगर आप देखोगे लूजर्स में तो सारे गिरावट्स में आपको देखने को मिल रहे थे। तो जब अच्छे मजबूत बड़ी बड़ी कंपनी जो निफ्टी फिफ्टी है उसमें गिरावट देखने को मिल जाएगा, तो जो छोटी छोटी कंपनी ऑटोमेटिक उसमें आपको गिरावट देखने को मिली जाएगी। तो हमें क्या करना है कि होटल सेक्टर को थोड़ा सा अवॉइड करना है, एविएशन सेक्टर को थोड़ा सा हमें अवॉइड करना है वहाँ पर, और इंफ्रास्ट्रक्चर कंस्ट्रक्शन सेक्टर को भी आपको थोड़ा अवॉइड करके चलना है यहाँ पर।